Hello everyone, class 10th का linear equation in two variable कर रहे हैं और उसमें हम लोग वर्ड प्रॉब्लम कर रहे थे और ये वर्ड प्रॉब्लम का lecture 4 है। इस लेक्चर में हम problems और time से, time एंड distance से रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे, time एंड distance से रिलेटेड क्वेश्चन। ओके, अब क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन के थ्रू समझेंगे। एक चीज़ हमें पता है कि जो time, distance और speed तीनों का जो रिलेशन होता है वो क्या होता है, speed equal to distance by time. इसी फॉर्मूले का यूज करते हुए हम सारे के सारे क्वेश्चन को डील करेंगे। एक्चुअल में ये फॉर्मूला है नहीं, अगर आप, आ, ध्यान से समझोगे तो ये एक्चुअल में कॉमन सेंस का क्वेश्चन हो सकता है। ठीक है, सिंपल सी, अगर मान लो कि कोई बंदा है या कोई पर्सन है जो 100 किलोमीटर जा रहा है और उसको time लग रहा है 2 घंटा, तो आप क्या बोलोगे कि उसका speed क्या है? आप यही बोलोगे ना, अगर 100 किलोमीटर जा रहा है 2 घंटे लग रहा है, यानी कि वो एक घंटे में 50 किलोमीटर जा रहा है, यानी 50 किलोमीटर पर आवर उसका क्या हो गया, उसका speed हो गया। सिंपल सी बात है। इसलिए मैंने बोला कि ये क्या होता है, speed equal to distance by time. ये कोई फार्मूला नहीं है, ये एक कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, ये कॉमन सेंस से आप बता सकते हो, इसलिए आपको यहाँ पर रटने की जरूरत नहीं है। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है सबसे पहला question, a man travel 370 kilometre, 370 kilometre जाता है, partially by train and partially by car, यानी कुछ दूर ट्रेन से कवर करता है और कुछ दूर कार से कवर करता है। टोटल एक ही, ना ही ट्रेन से कवर किया और ना ही कार से, कुछ दूरी तय किया है ट्रेन से और कुछ दूरी तय किया है कार से। एक्चुअल में क्या किया अभी हमें पता नहीं, आगे पढ़ते हैं। If he cover 250 kilometre by train, ये 250 किलोमीटर है ना, ये ट्रेन से कवर किया है, तो अगर 250 किलोमीटर ट्रेन से कवर किया है तो बचा हुआ distance कितना है, तो 120 किलोमीटर है। तो वो किससे कवर किया है, रेस्ट बाई कार, यानी कार से कितना किलोमीटर कवर किया है, 120 किलोमीटर। ओके, ये पहला केस हो गया। It takes him 4 hour, और उसको time कितना लगा है, 4 घंटे, उसको time 4 घंटे लगा। ठीक है, तो ये पहला केस है। तो इसमें मैंने क्या कर लिया, और साथ में दूसरा केस भी दिया गया। दूसरा केस में क्या दिया है कि 130 किलोमीटर अगर ट्रेन से जाता है और रेस्ट बाई कार, तो 130 किलोमीटर ट्रेन से चला गया, जाना कितना है 370, यानी कितना बचा 240, यानी कि दूसरी बार 240 किलोमीटर कार से जाएगा। He takes 18 metre long, 18 minute ज़्यादा लगा है, पहले से 18 मिनट ज़्यादा, पहले कितना लगा था 4 घंटे, यानी अब कितना लग रहा है, अब लग रहा है 4 घंटे 18 मिनट। ओके, अब क्वेश्चन पे आते हैं, हमें कार का speed और ट्रेन का speed पता करना है, speed of train and car. तो हमने क्या किया, कार के speed को ट्रेन के speed को एक्स और वाई मान लिया। देखोगे ट्रेन के speed को क्या मान लिया, एक्स किलोमीटर पर आवर, और कार के speed को भी Y kilometre per hour. Okay, अब किलोमीटर पर आवर में क्यों माने हैं, क्योंकि already distance kilometre per hour में था और time जो था वो आवर में था। ठीक है, इसलिए ऐसा किया गया।
अब देखो हमें क्या पता है, speed is equal to distance by time. तो यहाँ से अगर हम time कैलकुलेट करें, क्योंकि speed तो हम मान चुके हैं, तो speed भी दिया है और distance भी हमें पता है, तो अगर time का फॉर्मूला अगर निकालेंगे, time का देखो यहाँ से होता क्या है, speed is equal to distance by time. तो अगर यहाँ से time कैलकुलेट करना हो तो time को इधर भेजोगे speed यहाँ आ जाएगा, तो time का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, time is equal to distance by speed, यही होगा ना, distance बाई speed. तो सबसे पहला केस था, पहला केस में कितना किलोमीटर गया था, 250 किलोमीटर। किससे गया है, ट्रेन से। तो 250 किलोमीटर ट्रेन का speed क्या है, एक्स, तो 250 बाई एक्स ये लगा time, ट्रेन से जाने में इतना time लगा, ओके, distance बाई speed. 120 किलोमीटर गया कार से, तो कार से जाने में कितना time लगेगा, तो 120 बाई वाई, वाई speed है, तो distance बाई speed क्या हो जाएगा, time. तो ये दोनों का time हो गया, ये ट्रेन का और ये कार का, और दोनों से मिलाकर एक्चुअल में कितना घंटा लगा था उसको, 4 घंटा। तो ये हो गया 4 आवर के इक्वल, ठीक है। यहाँ से दो कॉमन लेकर डिवाइड कर दिए हैं, तो ये मेरा पहला इक्वेशन तैयार हो गया। अब दूसरा केस आते हैं। दूसरे केस में बोला था कि अगर वो 130 किलोमीटर ट्रेन से जाए तो ट्रेन से जाने में time कितना लगेगा, तो 130 किलोमीटर जा रहा है और speed है एक्स, तो 130 बाई एक्स, और बाकी 240 किलोमीटर जो बचा, ये 240 किलोमीटर कैसे आ रहा है, माइनस करने पे, क्योंकि 130 किलोमीटर ट्रेन से गया, बाकी जो बचा वो कार से जा रहा है 240 किलोमीटर, और उसका speed कितना है कार का, वाई, तो ये ट्रेन से इतना time लगेगा और ये लगेगा कार से time, दोनों के time को ऐड करेंगे तो पता चलेगा टोटल time कितना लगा। तो बोला गया था पहले से 18 मिनट ज़्यादा, तो पहले 4 घंटे लग रहा था, अब 18 मिनट ज़्यादा लग रहा था, 4 प्लस 18 मिनट। अब 18 मिनट यहाँ पे तो आवर में है ना, सारा का सारा आवर में ही कैलकुलेट हो रहा है, ओके। तो आवर में है तो इसको भी आवर में चेंज करने के लिए क्या कर दिए, एटीन बाई सिक्सटी, ताकि ये भी किसमें चेंज हो जाए, आवर में चेंज हो जाए। अब ये भी आवर में चेंज हो गया, जब इसको कैंसिल आउट करोगे तो ये हो जाएगा थ्री बाई टेन और ऐड करोगे तो ये हो गया forty three by ten, okay. अब ये टेन डिवाइड में इस साइड मल्टीप्लाई में भेज दिए तो ये फर्स्ट और सेकेंड इक्वेशन तैयार हो गया। लेकिन यहाँ पर x और y जो है वो डिनोमिनेटर में है, इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ, वन बाई एक्स को u और वन बाई वाई को v मान ले रहा हूँ। आपने इस तरह का क्वेश्चन किया हुआ ऑलरेडी, और यहाँ पर u और v रख दे रहे हैं तो ये नया इक्वेशन तैयार हो जाएगा। और इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो u और v का वैल्यू आ जाएगा, u का वैल्यू आ जाएगा वन बाई हंड्रेड और v का वैल्यू आ जाएगा वन बाई एट्टी। और u को कितना माने वन बाई एक्स, इस वजह से x क्या हो जाएगा हंड्रेड, और v वन बाई वाई है, इस वजह से y का वैल्यू हो जाएगा एट्टी। यानी कि ट्रेन का speed कितना है हंड्रेड किलोमीटर पर आवर और speed ऑफ कार क्या हो जाएगा एट्टी किलोमीटर पर आवर। ओके, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
ये क्वेश्चन देखो, बोला गया a train cover a distance at a uniform speed, कोई speed, कोई distance कवर करता है कुछ distance और यूनिफॉर्म speed से। यूनिफॉर्म speed का मतलब हुआ कांस्टेंट speed, जो speed उसका बार बार चेंज नहीं हो रहा है। आगे बोला गया if the train had been six kilometre per hour, यानी कि जो पहले वो speed था ना उससे अगर छः किलोमीटर फास्ट चले, ज़्यादा speed कर दे, तो उसको एक्चुअल में पहले जो time लगता था, ठीक है, it will have taken four hour less than the schedule time, यानी पहले जितना time लगता था उससे अब चार घंटे कम लगेगा। फिर क्या बोला, and if the train were slower by six kilometre per hour, लेकिन पहले से वो अगर छः किलोमीटर पर आवर के speed से धीरे चलने लगे, अगर धीरा चलने लगे तो इस बार उसको जो time लगेगा वो एक्चुअल time से छः घंटा ज़्यादा लगेगा, six hour more than the schedule time. ठीक है, तो पता करना है पूरे जर्नी। तो देखो पूरा जर्नी जो होगा वो distance होगा, और distance हम speed और time से कैलकुलेट करके निकाल सकते हैं। और यहाँ पे जो भी रिलेशन दिया गया है वो speed और time का था। छः किलोमीटर पर आवर फास्ट कर दे रहा है तो time चार घंटा कम लग रहा है, और छः किलोमीटर पर आवर अगर speed स्लो कर दे रहा है तो time छः घंटा ज़्यादा लग रहा है। तो ये किसका रिलेशन दिखा रहा है, speed और time का। तो speed और time की हेल्प से तो हम distance निकाल सकते हैं, इसलिए यहाँ पर हम क्या मानेंगे, speed और time. तो हम क्या मान लिए कि जो ओरिजिनल speed था, जो उसका यूजुअल speed था जिसे वो हमेशा चल रहा था, वो एक्स किलोमीटर पर आवर है, वो एक्स किलोमीटर पर आवर है, और उस समय जो एक्चुअल में time लगता था वो वाई आवर है। अब जाहिर सी बात है एक ही speed से अगर वो रोज रोज जाएगा तो सेम time पे पहुंचेगा, सेम time लेगा। ओके, तो देखो यूजुअल speed वो ये था और वाई वाई आवर उतना time लेता था। तो ये speed इंटू time करेंगे तो क्या निकल जाएगा, distance, speed इंटू time, ये हो गया distance, ये एक्चुअल distance उसको जाना है। पहले केस के हिसाब से क्या था, छः किलोमीटर अगर वो फास्ट चले, यानी कि अब की बार वो speed क्या कर ले, एक्स प्लस सिक्स कर ले, तो जो time लगेगा वो क्या लगेगा, चार घंटे कम, यानी पहले वाई लगता था तो अब वाई माइनस फोर इतना time लगेगा। तो ये speed है, ये time है, speed इंटू time करेंगे तो क्या होगा, distance निकलेगा। और distance अभी भी तो वही दूरी चल रहा है, दूसरी दूरी थोड़ी जा रहा है, दूरी तो उतना ही तय कर रहा है। तो वो दूरी कितनी था, एक्स वाई, यानी कि एक्स वाई के इक्वल होगा। इसको जब कैलकुलेट करेंगे तो ये X Y X Y cancel हो जाएगा और ये मेरा इक्वेशन बन जाएगा। सेम उसी तरीके से दूसरा केस देखेंगे तो बोला गया था अगर छः किलोमीटर पर आवर अगर वो स्लो हो जाए तो पहले एक्स से जाता था speed से, अब क्या जाएगा x minus six, x minus six, और पहले जितना time लगता था उससे छः घंटा अब उसको ज़्यादा लग रहा है, तो यानी कि वाई प्लस सिक्स, तो ये speed हो गया और ये हो गया time. Speed इंटू time क्या होगा, तो distance, और distance कितना जाना है उसको, distance एक्स वाई जाना है, इक्वेट कर दिए। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये दूसरा इक्वेशन आ जाएगा। फर्स्ट इक्वेशन और सेकेंड इक्वेशन को अगर सॉल्व करोगे तो x का वैल्यू थर्टी आ जाएगा और y का वैल्यू ट्वेंटी फोर आ जाएगा, यानी उसका यूजुअल speed कितना है थर्टी किलोमीटर पर आवर, और उसको time कितना लगता था 24 आवर, यानी कि उसका जो एक्चुअल लेंथ ऑफ जर्नी यानी टोटल distance कितना जाएगा, तो speed इंटू time, तो speed इंटू time की है तो ये आ गया distance, यानी 720 किलोमीटर उसको टोटल जाना था। ओके, इस क्वेश्चन को देखो, बोला गया है place A and B are 100 kilometre apart on a highway. दो जगह है ए और बी, दोनों एक दूसरे से कितनी दूरी पे है, 100 किलोमीटर की दूरी पे है। एक कार स्टार्ट फ्रॉम ए, एक कार जो ए से स्टार्ट होता है और दूसरा कार बी से स्टार्ट होता है, सेम time एक साथ स्टार्ट होते हैं। अगर if the car travel in the same direction, अगर दोनों के दोनों सेम डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, ठीक है, दोनों का speed डिफरेंट है, याद रखो दोनों का speed डिफरेंट है। They meet in 5 hour, तो 5 घंटे में मीट कर जा रहे हैं, मिल जा रहे हैं। Okay, if they travel toward each other, लेकिन अगर वो दोनों एक दूसरे की तरफ ट्रेवल करते हैं toward each other, they meet in 1 hour, तो कितने देर में मिलेंगे, 1 घंटे में। अब सिंपल सी बात है, पहले से ही 100 किलोमीटर दूर था, पहले से ही क्या था, 100 किलोमीटर पे दूर था, यहाँ पे उसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, ए यहाँ पे है, बी यहाँ पे है, तो अगर दोनों का सेम speed होता तो कभी मिलता क्या, उतना ही के उतना ही distance हमेशा रहता। लेकिन क्या है, बोला गया था यहाँ पर डिफरेंट speed है और दोनों जाकर 5 घंटे बाद मिल गए हैं, तो बी यहाँ से यहाँ ट्रेवल करेगा, बी यहाँ से यहाँ ट्रेवल करेगा, जाकर मैंने मान लिया कि सी पॉइंट पे जाकर मिल गया, यानी कि ए 5 घंटे में ए से सी गया और बी 5 घंटे में बी से सी गया, यही हुआ ना, तभी तो जाकर सी पॉइंट में मिल गए, ठीक है। तो speed तुमको किस क्या लगता है किसका ज़्यादा होगा, इसका ज़्यादा होना चाहिए इसका ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है, इसके ए का ज़्यादा होना चाहिए, क्यों, क्योंकि ए को ज़्यादा दूरी तय करना पड़ेगा और बी को कम दूरी तय करना है, तो ए का speed ज़्यादा होगा, ठीक है, ये बात समझ में आ गई। अब आगे बढ़ते हैं, ये ए के बी की दूरी ऑलरेडी 100 किलोमीटर है और यहाँ पर जो कार है वो एक्स किलोमीटर पर आवर के speed से जा रहा है और यहाँ पर जो कार है वो वाई किलोमीटर पर आवर से जा रहा है और दोनों जाकर सी पर जाकर क्या हो गया, मिल गए हैं, ठीक है, सेम डायरेक्शन में जा रहा है ना, तो सेम डायरेक्शन में जा रहा है, यानी दोनों के दोनों इधर ही जा रहे हैं। ओके, अब बढ़ते हैं, तो ए का speed हो गया एक्स किलोमीटर पर आवर, कितने देर में सी तक पहुंचा है, तो 5 घंटे बाद मिला, यानी 5 आवर। तो ये speed इंटू time करेंगे तो क्या पता चलेगा, distance. तो speed हो गया एक्स और time लगा 5 घंटे यानी 5 आवर, यानी कि कितना हो गया फाइव एक्स, यानी कि ए से सी तक का distance कितना है, फाइव एक्स है। सेम ऐसे ही बी पे आते हैं, बी को वाई किलोमीटर पर आवर के speed से जाना है और उसको भी time कितना लगा है, 5 आवर सी तक पहुंचने में, ठीक है। तो 5 इंटू वाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये distance निकल जाएगा बी सी का, तो ये हो गया बी सी distance. और ए से बी की दूरी कितना है, 100। अब खुद से बताओ ये 100 प्लस फाइव वाई किसके इक्वल है, फाइव एक्स के इक्वल है, तो five x is equal to hundred plus five Y. अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो गया, five x minus five y is equal to hundred और x minus y equal to twenty five common लेकर निकाल दिए। अब दूसरे केस की तरफ बढ़ते हैं, पहला केस एक बार फिर से देखोगे, उसके बाद से फिर दूसरा केस देखो।
सेकेंड केस में क्या दिया गया है, when the two car moves in opposite direction, अगर वो दोनों कार अपोजिट डायरेक्शन मूव करते हैं तो कार ए यहाँ पे है, कार बी यहाँ पे है, कार ए इस साइड मूव कर रहा है और कार बी भी इस साइड मूव कर रहा है, अपोजिट डायरेक्शन हो गया ना, ठीक है, ये अपोजिट डायरेक्शन हो गया। अब देखो वो फिर जाकर मिलेंगे, कितने देर बाद मिलेंगे, एक घंटे बाद जाकर मिलेंगे, एक घंटे बाद जाकर मिलेंगे, तो ये सी पॉइंट पे हो गया, ठीक है, जहाँ पर मीट कर रहे हैं। ये जो नहीं है एग्जैक्टली बीच में होगा क्योंकि दोनों का speed अलग अलग है। तो देखो एक घंटे बाद मिला है सी तक, तो यहाँ ए से सी तक ये ए कितना दूरी तय किया होगा, तो एक्स किलोमीटर पर आवर और एक घंटा, यानी कि speed इंटू time distance हो गया था एक्स किलोमीटर। सेम ऐसे ही बी कितना तय किया होगा, तो वाई किलोमीटर पर आवर उसका क्या है speed है, time कितना लगा है वन आवर, तो speed इंटू time distance यानी कि वाई किलोमीटर कवर किया, तब जाकर सी तक पहुंचा। और ये दोनों को ऐड करेंगे तो कितना क्या इक्वल होगा, हंड्रेड किलोमीटर, क्योंकि ए और बी की दूरी कितनी है हंड्रेड किलोमीटर है, तो एक्स प्लस वाई कितना हो गया हंड्रेड हो गया। तो ये सेकेंड इक्वेशन हो गया। दोनों इक्वेशन के हेल्प से सॉल्व किया जाएगा तो एक्स का वैल्यू सिक्सटी और वाई का वैल्यू फोर्टी आ जाएगा, यानी कि speed ऑफ कार ए कितना है सिक्सटी किलोमीटर पर आवर और बी का speed कितना है forty kilometre per hour. Okay, आगे बढ़ते हैं, पर एक सिचुएशन समझते हैं। मान लो कि तुम साइकिल से कहीं जा रहे थे, साइकिल से इस डायरेक्शन में जा रहे हो और इधर से क्या हो रहा है, विंड ब्लो कर रहा है, हवा बह रहा है, ठीक है, काफ़ी तेज़ हवा है, तो तुम्हारा speed एक्चुअल में होता क्या है, डिक्रीज कर जाता है। यानी कि अगर तुम 10 किलोमीटर पर आवर के speed से तुम चलाने की कोशिश कर रहे हो साइकिल को, ठीक है, और हवा जो है वो तीन किलोमीटर पर आवर के speed से इस साइड ब्लो कर रहा है, तो वो तुमको पुश कर रहा है, पीछे की तरफ धक्का, धक्का दे रहा है। तो एक्चुअल जो speed होगा, ठीक है, तुम्हारे साइकिल का जो एक्चुअल speed होगा वो कितना होगा, सेवन किलोमीटर पर आवर। क्या किए, माइनस किए। वही अगर एक सिचुएशन, दूसरा सिचुएशन देखो कि तुम साइकिल से जा रहे थे और ये साइकिल से जा रहे थे दस किलोमीटर पर आवर से, और जो विंड हुआ वो पीछे से पुश करने लगा, ठीक है, और विंड थ्री किलोमीटर पर आवर के speed से भी इस समय मूव कर रहा है, तो तुम्हारा speed क्या हो जाता है, इंक्रीज कर जाएगा, जाहिर सी बात है। तो जो एक्चुअल speed होगा, यानी तुम दस किलोमीटर पर आवर के speed से ही चला रहे हो, लेकिन तीन किलोमीटर पर आवर से speed से विंड आकर धक्का दे रहा है, तो तुम्हारा एक्चुअल speed क्या हो जाएगा, थर्टीन किलोमीटर पर आवर। ये बात समझ में आई। सेम इसी तरीके का एक और कंडीशन होता है, ठीक है, समुद्र के केस में, नदी के केस में। होता क्या है कि एक नाव समुद्र के अंदर या फिर नदी के अंदर चल रहा है और ये एक्स किलोमीटर पर आवर के speed से चल रहा है, इस डायरेक्शन में चल रहा है। और जो नदी की धारा है, ठीक है, जो धारा है वो y kilometre पर आवर के speed से अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहा है। ये हो गया करंट, धारा को करंट बोलते हैं, और ये हो गया तुम्हारा बोट, ठीक है। तो बोट चल रहा है एक्स किलोमीटर पर आवर से इस डायरेक्शन में और करंट उसके अपोजिट डायरेक्शन में चल रहा है। तो एक्चुअल में जो बोट का speed होगा वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। बात समझ में आई? यानी कि एक्चुअल speed क्या हो जाएगा, actual speed x minus Y, ठीक है, किलोमीटर पर आवर। इसको बोलते हैं हम upstream. क्या बोलते हैं? upstream, यानी कि धारा के विरुद्ध, यानी कि जिधर करंट यानी कि वाटर का फ्लो है उसकी अपोजिट डायरेक्शन में मूव किया जा रहा है। तो उसके अपोजिट डायरेक्शन मूव करेंगे तो क्या हो जाएगा, speed कम हो जाएगा। लेकिन वही सिचुएशन, और यहाँ जो ही नहीं है बोट, यहाँ पर कोई आदमी भी हो सकता है, ओके, कोई बड़ा जहाज भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है इस तरह का सिचुएशन। यानी कि एक इधर से मूव कर रहा है, उधर से अगर कोई रोकने वाला है तो speed क्या हो जाता है, कम हो जाता है, घट जाता है, सिंपल सी बात है, जैसे इस सिचुएशन में हुआ था। सेम ऐसे ही एक और बोट ले लेते हैं और ये एक्स किलोमीटर पर आवर से इधर मूव कर रहा है और जो वाटर का फ्लो है, ठीक है, यानी करंट, करंट यानी कि वाटर फ्लो, वो भी इसी डायरेक्शन में, वो क्या है, वाई किलोमीटर पर आवर के है, ठीक है। तो बोट का speed क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा। तो इसको बोलते हैं downstream, downstream. और downstream में क्या हो जाएगा, तो दोनों का speed जुड़ जाएगा, यानी कि speed अब ज़्यादा हो जाएगा, तो x plus Y kilometre per hour. तो ये upstream और downstream का ये कंसेप्ट है, ओके। ये हो, ये समझ में आया हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। <clears throat> सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, a man can row downstream 20 kilometre per hour in 2 hour. Downstream में वो 20 किलोमीटर तय कर सकता है 2 घंटे में, और upstream में 4 किलोमीटर कवर कर सकता है 2 घंटे में। तो उसका रोअरिंग इन स्टील वाटर, ठीक है, स्टील वाटर में वो आदमी किस, आ, किस speed से तैरेगा। स्टील वाटर मतलब शांत जल, जो पानी बिल्कुल मूव ना कर रहा हो, शांत हो, ठीक है, फ्लो ना कर रहा हो, तो उसमें वो उसका speed क्या होगा, ठीक है, उस आदमी का तैरने का। दूसरा है speed ऑफ द करंट, यानी कि पानी का जो धारा है उसका speed क्या है। तो मैंने क्या मान लिया कि speed of man in still water, शांत जल में क्या होगा, एक्स किलोमीटर पर आवर होगा, और करंट यानी कि वाटर का फ्लो कितना है, वाई किलोमीटर पर आवर। तो downstream और upstream की बात किया जा रहा है, तो downstream में क्या हो जाता है, तो downstream में प्लस हो जाता है, अभी पढ़े हैं, अभी पढ़े हैं ना, downstream में क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। तो downstream में प्लस कर दिए x plus Y kilometre per hour, और upstream में क्या होता है, माइनस हो जाता है, ठीक है। अब देखो downstream में ये तो speed हो गया और ये upstream का speed हो गया। यहाँ पर 20 किलोमीटर पर 20 किलोमीटर इन 2 आवर, क्वेश्चन क्या दिया था, downstream में जा रहा है बीस किलोमीटर इन टू आवर, यानी कि speed क्या है, ये distance हो गया, ये time, distance बाई time क्या है, speed, यानी ट्वेंटी बाई टू यानी टेन किलोमीटर पर speed है, तो उसको यहाँ पर दिखा दिया है और उसी चीज़ को यहाँ पर भी दिखा दिया गया, ठीक है। तो यहाँ से एक्स प्लस वाई कितना आ गया, टेन आ गया। और, और upstream में एक्स माइनस वाई होगा, और upstream में ये कितना गया है, चार किलोमीटर दो घंटे में, तो ये distance ये time, तो distance बाई time क्या है, speed, यानी कि फोर बाई टू टू, तो टू हो गया, ठीक है। इसको यहाँ पर भी दिखा देंगे फोर बाई टू, तो ये दूसरा इक्वेशन हो गया, ठीक है, कहीं से भी ले सकते थे। अब दोनों को सॉल्व करेंगे तो एक्स का वैल्यू सिक्स और वाई का वैल्यू फोर आ जाएगा, यानी कि स्टील वाटर में आदमी का speed क्या है, छः किलोमीटर पर आवर, और करंट का speed क्या है, चार किलोमीटर पर आवर। ओके, एक और क्वेश्चन करते हैं। A boat go sixty kilometre upstream, सोलह किलोमीटर कहाँ जाता है, upstream में, और ट्वेंटी फोर किलोमीटर downstream में, तो उसको जो टोटल time लगा छः घंटा लगा, यानी कि सोलह किलोमीटर upstream और चौबीस किलोमीटर downstream दोनों को ट्रेवल करके टोटल time कितना लगा है, छः घंटे लगा है। Also it cover twelve kilometre upstream, फिर बारह किलोमीटर अगर upstream जाता है एंड छत्तीस किलोमीटर downstream, तो इस केस में भी सेम time लगता है। सेम time का मतलब पहले छः घंटा लगता था, अभी भी किस कितना time लग रहा है, छः घंटा ही लग रहा है। तो हमें बताना है कि speed of the boat in still water, still water यानी शांत जल में, और that of the stream, stream यानी कि करंट को ही बोलते हैं, ठीक है, वाटर के करंट को ही स्ट्रीम बोलते हैं। अब देखो तो बोट के स्टील वाटर में हमने क्या मान लिया कि शांत जल में जो बोट का speed होगा वो normally x kilometre per hour होगा, और स्ट्रीम यानी कि जो धारा का जो speed है वो वाई किलोमीटर पर आवर है, ठीक। तो जो upstream speed होगा, upstream speed में क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है, तो बोट में से माइनस करते हैं करंट को x minus y kilometre per hour, और downstream speed में क्या हो जाएगा, दोनों जुड़ जाएगा, तो x plus y kilometre per hour. अब क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फिर से एक बार। तो देखो क्या बोला था, सोलह किलोमीटर upstream में जा रहा है, ठीक है, तो सोलह किलोमीटर ये हो गया distance, और upstream का अगर speed हमें पता चल जाए तो distance बाई speed करेंगे तो क्या पता चलेगा, time, और time का रिलेशन दिया है, ठीक है। तो हम क्या किए, सोलह किलोमीटर upstream में जा रहा है और upstream का speed क्या है माने है एक्स माइनस वाई, तो ये हो गया distance बाई time. तो ये पता चला कि upstream में कितना time लगेगा। सेम वैसे ही चौबीस किलोमीटर जा रहा है downstream में, तो चौबीस किलोमीटर और downstream का speed हो गया एक्स प्लस वाई, तो distance बाई speed कर दिया तो time ये भी पता चल गया, और दोनों मिलाकर एक्चुअल में time कितना लगा है, छः घंटे, तो इक्वल टू सिक्स, ठीक है। तो एक ही क्वेश्चन तैयार। सेम उसी तरीके से दूसरा इक्वेशन तैयार करेंगे। दूसरी बार में क्या हुआ है कि बारह किलोमीटर जा रहा है upstream में और छत्तीस किलोमीटर downstream में, फिर भी time सेम time लगा यानी छः घंटे ही लगा है। तो distance by speed upstream और ये हो गया downstream में distance, ठीक है। upstream के केस में कितना distance कवर किया, downstream के केस में कितना distance कवर किया, ये होगा time होगा ना, बारह किलोमीटर कवर किया है x minus y kilometre per hour के speed से, तो ये हो गया distance, सॉरी speed.
सॉरी यार, बारह किलोमीटर जा रहा है, ठीक है, बारह किलोमीटर जा रहा है और x माइनस वाई के किलोमीटर पर आवर के speed से जा रहा है, तो ये distance बाई speed हो गया, तो क्या देगा, time देगा, और ये भी क्या दे रहा है, time दे रहा है। तो दोनों time मिलाकर एक्चुअल में कितना लगा है, छः घंटे लगा है। ओके, ये छः घंटे हो गए, तो ये फर्स्ट इक्वेशन हो गया और ये सेकेंड इक्वेशन हो गया। दोनों इक्वेशन को सॉल्व करना तुम्हें आता है, फिर भी मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ। One by x minus y को यू मान लिए हैं, one by x plus y को वी मान लिए हैं, तो नया इक्वेशन ये और ये तैयार हो गया। दोनों इक्वेशन को कैलकुलेट करेंगे, यू का वैल्यू वन बाई फोर और वी का वैल्यू वन बाई ट्वेल्व। यहाँ पर वैल्यू रख कर तैयार करेंगे तो ये आ जाएगा एक इक्वेशन और ये इक्वेशन ये आ जाएगा। दोनों इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो एक्स का वैल्यू एट और वाई का वैल्यू फोर आ जाएगा, यानी कि speed of boat in still water आठ किलोमीटर पर आवर हो गया और वाटर का जो speed है यानी कि स्ट्रीम का जो speed है वो चार किलोमीटर पर आवर हो गया। आई होप आपको ये सारा का सारा समझ में आया हो, ठीक है। जहाँ पर आपको डाउट हो उसको दोबारा देखो, फिर भी अगर आपका डाउट रह जाता है तो उसे कमेंट सेक्शन में मेंशन करो, मैं वहाँ पे आपका डाउट जो भी होगा उसको सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। Thank you.